हेलो फ्रेंड्स विद मॉनिंग एवरीवन और फिर से स्वाकत है आपका मेरे यूटिब चैनल पे और आज मैं हूँ मसूरी जील जो की धहरदून और मसूरी के बीच में पड़ती है रास्ते में ही आपको मिल जाएगा लिखावा बोड लगावा मसूरी जील तो मसूरी जील समय एक haunted house है जो सब जेके common मिला था और 70 cinema है यहां पर और और आप यहां पर फ्रेंड्स उत्रकंट की गड़वाली जो ड्रेस है ट्रेडिशनल ड्रेस उसमें आप आपके फोटोस क्लिक कर आ सकते हैं वो टिंग कर सकते हैं और जैसे कि आगे और गाईज यह मसूरी जील के आगे ही यह एडवेंचर्स एक्टिविटीज करने के लिए जैसे वुड़न प्लैंक हो गया आगे टायर हो गया रूप पे हो गया यह सब अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है जो बन रहा है मुझे लगता है चार पाच महिने में यह काम भी पूरा हो जाएगा तो यहां पी भी सब्सक्राइब आपस चलते हैं तो फाइनल गाइज अब मैं आ गया हूँ दैरदुन के जू में जो दैरदुन मसूरी रोड़ पर ही है और आप इसका में गेट एंटरिगेट आप सामने देख सकते हैं और इसमें एक मामूली सा एंटरिकट लेकर आप अंदर एंटरिकर सक सकते हैं और मैंने सुना है कि फिंदर फंपार्क छी के खेलने के लिए और यहां पर फन फार्क है जो बच्चों के लिए है यहां पर कुछ जूले बगरहा है और बहुत ही ऐमेजिंग वीव यहां से भी आप बच्चे बड़े लोग कॉपल्ट और सभी इंजोय कर रहे है वह आप लोग आएं तो यहां पर बिल्कुल इंजॉए कर सकते हैं and starting में ही बिल्कुल entry gate के सामने ही यह लिखा हुआ है यहां पर बोर्ड लगे में हैं birds, adventure, crocodile, aquarium, leopard इस आरी information के लिए बोर्ड लगाएं में और arrow भी लगाएं में direction को शायद लिखाने के लिए जू जो है वह बहुत ही amazing लग रहा है मुझे अभी में पूरा अंदर नहीं गया हूं इसके अभी में पूरा capture करने कोशिश करूंगा तो गाइस तुम स्टार्टिंग होती है birds की स्पीशिस से और बर्ड की स्पीशिज यहां पर बहुत ही अच्छी है जू में और इनके स्पैसिफिकेशन के लिए यहां पर जगे जगे पर बोर्ट लगे में हैं जहां पर आर आप इनका इनका बाइलोजिकल स्टिफिकल नेम देख सकते हैं इनके फूड की जानकारी ले सकते हैं इनका हाइट और बॉड़ी वेट फी सब कुछ पता है और अब यह सारे बर्ड की स्पीशिश चल लेए हैं यहां पर यह बोर्ड लगे हुए हैं जिन पर इनका नाम और इनके बार सब को दिया हुआ है प्लासिफिकेशन यह क्या घाते हैं पूड वगएरा लैंथ इनकी वेट यह सभी को दिया हुआ है और आप इनके वाओ यह तो बहुत ही सुंदर है यह बहुत ही जाज़ा सुंदर है ओर अब यह कैसे दिखने चाहदा एक ना दिख रहा हूँ तो मैं इननों के भूठ बोट पर नहोंने डाला हूआ है ड़का दिखा जिए है बहुत ही सुनदर है वाओ एक बड़ तो यहां पर पास में भी आया मेरे बहुत ही सुनदर है यह सारी स्पीचर हैं बर्ड की हैं और अगर आप आये यहां पर एक लफ बेटे है जू बहुती अच्छा है It's clear to see From up here The world seems small We can sit together It's so beautiful You and me We're meant to be in the great outdoors forever free sometimes you need to go Actually, take a step out To see the truth around you From a distance you can tell I, I... You and me We're meant to be In the great outdoors Forever free You and me Meant to be In the great outdoors Forever free I'm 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 झाल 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 मैं वापिस हज़द्वार आ चुका हूँ और मेरे डे 3 की जरनी भी इहीं पर फिनिश्ट हो गई है और मैं जितना भी इस वीडियो के थूरू टूरिस्स डेस्टिनेशन पॉइंट कवर कर सकता था वो मैंने कवर करने की कोशिश करी है तो अगर आपको इस वीडियो अच्छ मिलता रहे है तो फाइनली गाइज थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो स्टे ब्लेस्ट एंड बबाए